अलो स्टूडन्ट, स्टांडर्फीट सब्जेक्ट हिंदी लेशन वन यातायत यातायत चित्रपाठ है आप सब जानते हो यातायत साधन किसे कहते हैं यातायत वह साधन है कि एक जग से दूसरी जग आराम से जा सकते हैं आप सभी अलग-अलग यातायात के साधन में बैठे होगे। आज हम याताया चित्रपाट को देखकर उसे समझेंगे। इस चित्रपाट में सड़क पर एक सुटर जा रहा है। स्कूटर के पीछे मोटर का जा रही है। सड़क के साइड पर एक साइकल जा रही है। आप सब जानते हैं कि ये सब यातायत के साधन हैं, किसी स्थान पर जल्दी से जल्दी पहुचने के लिए हमें आकासमाग से जा सकते हैं, हवाई जहाज और हेलिकॉप्टर की सहायता से जा सकते हैं, इस चित्र में रेल गाड़ी दिखाए दे रही हैं, रेल गाड़ी इतनी बड़ी होती हैं कि एक साथ कई यात्री सफर कर सकते हैं, यातायत के साधन की सहायता से हम एक जगर से दूसरी जगर आसाने से जा सकते हैं, और हमारे समय की बच्चत होती हैं, इस चित्र में दूसरी और बगीचा दिखाए दे रहा हैं, बगीचे में एक बच्चा जूले में जूल रहा है, दूसरे बच्चे भी खेल रहे हैं, बगीचे में कुछ लोग बैठे हैं, चित्र में एक खवारा दिखाई दे रहा है, बगीचे में हरी हरी गास भी दिखाई दे रही हैं, और बगीचे में तर तर के फूल भी दिखाई दे रहे हैं, जैसे की गुलहर्ड, गुलहर्ड को अंग्रेजी में सूप लावर और गुजराती में जासुत कहते है शुर्यमुकी, गुलाब, चमपा और मोगरा आदी सुन्दर सुन्दर फूल दिखाए दे रहे है इन फूलों से बगी चे की सुन्दरता और बढ़ गई है अब हम दूसरा चित्रा देखेंगे, दूसरे चित्रा में भी यातायात के साधन दिये गए है सडक पर चलने वाले यातायात के साधन में बस दिखाए दे रही है बस के पास ओटो रिक्षा दिखाए दे रही है बस में एक साथ बहुत सारे यातरी सफर कर सकते है पानी के याताय साधन नाव जहाद दीख रए है जहाद को जल्यान भी कहते है हम पानी के द्वारा जल्माख से एक जगह से दुसरी जगह जाना चाते हो तो नाव और जहाद से जा सकते है याता है चित्रपाट में हमने सड़क पर चलने वाले साधन, ओटो रिक्षा और बस्त देखी और पानी में चलने वाला साधन नाव और जहाज देखा दोनों चित्रों को देखने के बाद उसे समझा और उसके नाम सिखे इसके अलावा चित्र में नारियल के पेल दिखाई दे रहे है, दो नारियल के पीछे एक गर दिखाई दे रहा है याताया चित्र पाड को समझ कर हमें मालूम पड़ता है कि हमारे जीवन में याताया साधन कितने उप्योगी होते है, वो हम समझ सकते है Thank you